गैंगस्टर गर्लफ्रेंड और मर्डर मिस्ट्री। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं स्तेश नैन मोर। गुरुग्राम में सत्ताईस साल की दिव्या पाहुजा की हत्या से कई सवाल उठ रहे हैं। मॉडल दिव्या के मर्डर से दो गैंगस्टर्स के बीच की सालों पुरानी दुश्मनी फिर सामने आ गई है। बेहद कम उम्र में नाम, पैसा, शोहरत हासिल करने की हसरत रखने वाली मॉडल दिव्या पाहुजा कैसे गैंगस्टर की गर्लफ्रेंड बन गई, फिर कैसे उसी गैंगस्टर बॉयफ्रेंड के फेक एनकाउंटर के आरोप में सात साल जेल में रही और जब बाहर आई तो फिर अपने पहले बॉयफ्रेंड के कट्टर दुश्मन और गैंगस्टर बिंदर गुर्जर से मिली। कैसे एक बड़े होटल कारोबारी से रिश्ता जुड़ा, फिर कारोबारी की गोली का शिकार हो गई। इन कड़ियों को जोड़े तो लगता है या तो दिव्या अपने ही बुने जाल में फंस गई या फिर किसी बड़ी साजिश का शिकार हो गई। हमारी स्पेशल रिपोर्ट एक लाश सवाल पचास में हम इस मर्डर मिस्ट्री और इससे जुड़े किरदारों की बात करेंगे। गैंगस्टर संदीप गाडोली की गर्लफ्रेंड और मॉडल दिव्या पाहुजा की दो जनवरी को गुरुग्राम के एक होटल में हत्या कर दी गई। पुलिस ने मुख्य आरोपी समेत तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन अभी तक दिव्या की लाश का सुराग नहीं लगा पाई। इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं किसने और क्यों दिव्या को मौत के घाट उतार देने के बाद लाखों की कार से लाश को ठिकाने लगा दिया। गुरुग्राम के होटल में दो जनवरी को एक मॉडल की हत्या से सनसनी फैल गई। मृतका की पहचान सत्ताईस साल की दिव्या पाहुजा के तौर पर हुई। हत्या के आरोप में पुलिस ने दिल्ली के रहने वाले कारोबारी अभिजीत सिंह नाम के शख्स को गिरफ्तार किया। दिव्या पाहुजा कोई आम लड़की नहीं थी। दिव्या पाहुजा दो हज़ार सोलह में मुंबई में हुए गैंगस्टर संदीप गाडोली के वक्त भी सुर्खियों में आई थी। दिव्या गैंगस्टर संदीप गाडोली की गर्लफ्रेंड थी। उस पर गाडोली की सूचना लीक करने के आरोप लगे थे और अब अपनी हत्या के बाद फिर से दिव्या खबरों में है। पुलिस की जानकारी के मुताबिक एक जनवरी को दिव्या पाहुजा हत्या आरोपी अभिजीत सिंह के साथ घूमने गई थी और फिर अभिजीत और एक अन्य के साथ दो जनवरी की सुबह चार बजकर पंद्रह मिनट पर गुरुग्राम के सिटी पॉइंट होटल में पहुंची थी। दो जनवरी की रात अभिजीत सिंह ने अपने एक अन्य साथी के साथ मिलकर दिव्या की हत्या को अंजाम दिया और फिर उसके शव को अपनी गाड़ी में डाल ठिकाने लगाने के मकसद से अपने दो अन्य साथियों को दस लाख रुपए दिए।
अभिजीत के दोनों साथी मृतका के शव को लेकर फरार हो गए। हत्या के बाद लाश को ठिकाने लगाने की सारी घटना होटल में लगे सी सी टी वी में कैद हो गई। होटल के सी सी टी वी की फुटेज में यह भी साफ दिख रहा है कि दिव्या होटल मालिक और एक अन्य शख्स के साथ होटल में आती है, लेकिन जाती है लाश बनकर। बहरहाल पुलिस ने अभिजीत और दो अन्य को गिरफ्तार कर लिया है। जिस बी एम डब्ल्यू कार में दिव्या की लाश ठिकाने लगाने की साजिश रची गई, वो बी एम डब्ल्यू कार पंजाब के पटियाला में मिली, लेकिन कार में दिव्या की लाश नहीं मिली। इसके बाद सवाल उठा कि दिव्या की लाश कहाँ है, आरोपियों ने उसके साथ क्या किया।
ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਉਸ ਕਾਰ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਡਿਊਟੀ ਮੈਜਿਸਟ੍ਰੇਟ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਮੌਕੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਦਈਏ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਤੇ ਡਿਊਟੀ ਮੈਜਿਸਟ੍ਰੇਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਇਸ ਕਾਰ ਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਨੂੰਨੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਾਨੂੰਨੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਡਿਊਟੀ ਮੈਜਿਸਟ੍ਰੇਟ ਨੇ ਉਹ ਮੌਕੇ ਤੇ ਹੋਣਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਚਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਕਾਰ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸੋ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਸ ਕਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਤੋੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ।
दिव्या पाहुजा कौन है, ये भी आपको बताते हैं। दिव्या पाहुजा का नाम गुरुग्राम के गैंगस्टर संदीप गाडोली के एनकाउंटर में सबसे पहले सामने आया था। दरअसल दिव्या पाहुजा संदीप गाडोली की एक जमाने में गर्लफ्रेंड हुआ करती थी और इसकी जानकारी गुरुग्राम पुलिस को लगी तो संदीप गाडोली पर शिकंजा कसने के लिए पुलिस ने जाल बिछाया। गुरुग्राम पुलिस को पता चला कि दिव्या पाहुजा संदीप से मिलने मुंबई जाने वाली है। उस वक्त गैंगस्टर की बहन ने आरोप लगाया था कि दिव्या पाहुजा मुंबई जाते वक्त फेसबुक पर लगातार अपनी लोकेशन शेयर कर रही थी, जिसके चलते गुरुग्राम पुलिस गैंगस्टर संदीप गाडोली तक पहुंच गई और मुंबई में उसका एनकाउंटर कर दिया। सात फरवरी दो हज़ार सोलह को मुंबई में संदीप का गुरुग्राम पुलिस ने एनकाउंटर किया था। एनकाउंटर के बाद गैंगस्टर की बहन की शिकायत पर मुंबई में फेक एनकाउंटर का मामला भी दर्ज हुआ, जिसमें गुरुग्राम पुलिस की टीम सहित दिव्या पाहुजा को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया था। दिव्या पिछले साल जुलाई में ही जेल से बाहर आई थी। दो हज़ार सोलह में अपने प्रेमी के फर्जी एनकाउंटर के बाद दो हज़ार तेईस में दिव्या खुद अपने बुने जाल में फंस गई और उसकी हत्या कर दी गई। पुलिस के मुताबिक दिव्या पाहुजा के पास आरोपी अभिजीत सिंह की कुछ अश्लील तस्वीरें थी, जिनके कारण वो लगातार ब्लैकमेल कर रही थी। दिव्या पाहुजा अक्सर आरोपी अभिजीत सिंह से खर्चे के लिए रुपए लेती रहती थी और अब मोटी रकम ऐंठना चाहती थी। दो जनवरी को होटल सिटी पॉइंट में आरोपी अभिजीत सिंह दिव्या पाहुजा के साथ आया था। वो उसके फोन से अपनी अश्लील फोटो डिलीट कराना चाहता था, लेकिन दिव्या ने फोन का पासवर्ड नहीं बताया। गुस्से में आकर आरोपी अभिजीत ने दिव्या पाहुजा की गोली मारकर हत्या कर दी।
मॉडल दिव्या पाहुजा हत्या मामले में गुरुग्राम एस पी सिटी मुकेश कुमार ने बताया कि लड़की के परिवार वालों ने आरोप लगाया था कि दिव्या अभिजीत नाम के एक व्यक्ति के साथ गई थी। अभिजीत इस होटल का मालिक है, लेकिन होटल लीज पर दे रखा है। पुलिस ने जब होटल के सी सी टी वी फुटेज को खंगाला तो वारदात का खुलासा हुआ।
अभिजीत ने फोन के माध्यम से संपर्क किया, वो साउथ एक्स था बलराज, आ, वो फिर वहाँ से आया है और अभिजीत ने फिर होटल के करीब डेढ़ किलोमीटर दूर आ, ये जो गाड़ी है वो हैंड ओवर कर दी बलराज को।
सर एक सवाल है, क्योंकि आपने बिंदर गुर्जर का नाम
सर डेड बॉडी क्या गाड़ी में ही है कि या उन्होंने कहीं और डिस्पोज ऑफ किया है?
आ, इस इस बारे कहा नहीं जा सकता है, जब तक गाड़ी की डिक्की ना खुल जाए तो ये बताना थोड़ा सा संभव नहीं हो पाएगा।
सर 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 आपने बिंदर
अच्छा सर,
बलराज को कुछ पैसे भी दिए गए थे, बलराज और उसका साथी जो है रवि, इसको पैसे दिए गए थे कुछ?
गुर्जर का।
ना ना इस बारे अभियुक्त ने अभी कुछ नहीं बताया है, आ, पर जब बलराज पकड़ा जाएगा तो हो सकता है कोई इस पर इस बात का खुलासा हो।
सर, क्या ये सिर्फ पैसे का लेन देन को मामला जो वीडियो बनाने के बाद था या फिर कहीं ना कहीं गैंगवार से भी जुड़ा हो सकता है, बिंदर गुर्जर से?
अभी तक के हालात तो ये सीधा सीधा जो पैसे मांगने का ही मामला है, जिसको हम कहेंगे कि extortion, some sort of extortion.
Sir जब संदीप गडोले का।
दिव्या अपने बुने जाल में फंसी या किसी साजिश का शिकार हो गई, ये पुलिस जांच के बाद ही साफ हो पाएगा। अभी तक ना दिव्या की लाश का पता चला है और ना मर्डर के असल मकसद का। दूसरा, इस मामले में गुरुग्राम के एक और बड़े गैंगस्टर और दिव्या के बॉयफ्रेंड गैंगस्टर संदीप गाडोली के कट्टर दुश्मन बिंदर गुर्जर का नाम भी सामने आ रहा है। आपको बताएंगे आखिर दिव्या पाहुजा के साथ बिंदर गुर्जर का क्या कनेक्शन था, वो कैसे और किसकी वजह से कारोबारी अभिजीत से मिली। कई सवाल हैं जिनके जवाब तलाशने बाकी हैं। गैंगस्टर संदीप गाडोली की गर्लफ्रेंड दिव्या पाहुजा हत्याकांड को लेकर गैंगस्टर की बहन ज्योत्सना ने सनसनीखेज आरोप लगाए हैं। ज्योत्सना के मुताबिक दिव्या हत्याकांड में बिंदर गुर्जर का हाथ हो सकता है। ज्योत्सना ने इसकी वजह भी बताई है कि दिव्या की हत्या से गैंगस्टर बिंदर गुर्जर को क्या फायदा होगा।
इस वक्त मेरे साथ संदीप गाडोली जो है, उनकी बहन मेरे साथ है, उनसे बातचीत करते हैं। आप बताइए, आप शुरुआत से दिव्या पाहुजा की जो भूमिका है उसको लेकर सवाल कर रहे थे। अब दिव्या पाहुजा की हत्या की जा चुकी है, लेकिन आरोप उसकी जो बहन है वो आपके परिवार पर लगा रही है।
अ, नहीं नहीं, देखिए, अ, हमारा तो जो मसला था वो आठ साल पुराना है, फरवरी दो हज़ार सोलह, तो ऑलमोस्ट आठ साल बीत गए हैं। और ये अभी अभी उसकी डेथ का हमसे हमसे क्या लेना देना। हमने तो कानूनी अपना काम किया है, कानून ने अपना काम किया है, हमने कोऑपरेट किया है, कानून ने हमारे साथ कोऑपरेट किया है, अ, सरकारों ने हमारे साथ कोऑपरेट नहीं किया है, तो कानून की वजह से ये सब लोग अंदर हैं and it has nothing to do with us.
नहीं, देखिए, दिव्या की जो बहन है नैना, उसने ये आरोप लगाया है कि दिव्या की जो हत्या हुई है उसके पीछे आपके परिवार का हाथ है, वो संदीप की बहन और भाई दोनों का नाम ले रही है।
हाँ, क्योंकि देखिए अब अभिजीत जो है, ये पहली बात तो संदीप रहा नहीं, आठ साल हो गए हैं, तो अब उसके बहन भाइयों का कोई लेना देना नहीं है इस दुनिया से, सब अपने बच्चे पाल रहे हैं। तो जो ये लड़की है ये बचकानी हरकत कर रही है और कम उम्र की लड़की होगी ये जो भी है, और हमें जहाँ ज़रूरी समझेंगे हम अपना स्टैंड रखेंगे। लेकिन मैं फ़िलहाल मीडिया के सामने ये बताना चाहती हूँ कि absolutely we have nothing to do with it.
Divya Pahuja की क्या भूमिका रही है, क्योंकि दिव्या पाहुजा तो आपके भाई की गर्लफ्रेंड थी,
गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड एक दूसरे को नहीं मरवाते हैं, वो हनी ट्रैप है। और वो आप उन दिनों के टेबलॉयड अखबार, सोशल मीडिया, क्या नाम, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उठा के देख लो, सभी लिखा हुआ है, वो हनी ट्रैप उसको कहते हैं। वो फंसाया गया था और उसको ये ले जा रही थी और सोशल मीडिया पर बैक टू बैक अपनी लोकेशन शेयर कर रही थी, जिससे गुड़गांव पुलिस दो गाड़ियों में फॉलो कर रही थी। और बॉम्बे ये एक, एक बिल्कुल ही टपरी होटल में ले जाके स्टे कराया इस लड़की ने। और वो लड़कियों की बातों में जवान लड़के आ जाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो वो छोटा सा होटल था, हम तो उसमें रहे भी हैं। उस होटल में जाके चेक इन करा और वहीं पर उसको मरवा दिया। और ये सामने ही खड़ी थी और वो बाकी चीज़ें तो सब कुछ रिकॉर्ड पर है, मामला हाई कोर्ट में है बॉम्बे, और सारी चीज़ें हैं कि वहाँ इन्होंने सी सी टी वी के सामने मारा था और लड़का निहत्थे था, संदीप निहत्थे था। और पहले तो मुझे प्रद्युमन को मैंने कॉल किया था तो उसने कहा कि मैडम इसने हमारे ऊपर गोली चलाई है और रिटेलिएशन में हमने गोली चलाई है। बाद में धीरे धीरे वो चीज़ें फॉरेंसिक में गया गए तो पता चला कि संदीप ने कोई गोली नहीं चलाई और जो हथियार था वो भी बेंगलोर पुलिस का निकला था, उस पर भी एक धारा लगी हुई है गुड़गांव पुलिस पर। और लड़की क्योंकि मेन एक्यूज थी, मेन गवाह थी, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये शायद सरकारी गवाह ना हो और इसको रास्ते से हटा दिया। मामला अभी दो हज़ार बीस में ट्रायल पे आया है, तो जो आ, सही स्थिति है वो मैं डिस्कस नहीं करना चाहूँगी।
तो क्या लगता है आपको कौन मरवा सकता है फिर दिव्या को, क्योंकि आप कह रहे हैं कि आपका कोई लेना देना नहीं है, कानूनी लड़ाई आप लोग लड़ रहे हैं, तो फिर किसको फायदा हो सकता है दिव्या पाहुजा को मरवा के?
जो इस केस में अंदर हैं, जिनकी जमानत नहीं हो रही है, जो जमानत के लिए हाथ पाँव मार रहे हैं बहुत सालों से, आठ साल से, क्योंकि इसमें दूसरी कड़ी एक और जुड़ रही है पुलिस के नेग्लिजेंस की। तो पुलिस का नेग्लिजेंस क्यों है कि पुलिस आई और उसको एक सौ चौदह रूम नंबर तलाशा, जबकि एक सौ ग्यारह में था ये आदमी उस लड़की डेड बॉडी के साथ, और एक सौ ग्यारह रूम नंबर इन्होंने चेक नहीं करा, तो छः घंटे उसको दिए गए। डेलिबरेटली हुआ है या ये अननोइंगली हुआ है, ये जांच का विषय है। और गुड़गांव पुलिस लिपा पोती ना कर दे, इससे अच्छा है कि मीडिया उठाए, क्योंकि आ, संदीप गाडोली का जो हमने फेक एनकाउंटर के जो आरोप लगाए थे उसमें हमारे साथ मीडिया का की वजह से हम केस जीते थे। तो अभी मीडिया ये बात उठाए कि छः घंटे क्या पुलिस ने डेलिबरेटली एक सौ ग्यारह रूम को चेक नहीं करा, और अगर वो चेक कर लेते तो बॉडी वहीं थी। अब बॉडी मिलेगी, किस अवस्था में मिलेगी, जांच हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो कभी मर्डर होता है तो उसमें लाश का मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
तो आपको लगता है कि जो पुलिस की जो भूमिका रही है, यानी कि दिव्या पाहुजा की जो हत्या हुई, सूचना गुरुग्राम पुलिस को नौ बजे मिली, लेकिन नौ बजे गुरुग्राम पुलिस गई और उसने उस कमरे को चेक ही नहीं किया जिसमें डेड बॉडी थी, दूसरे कमरे से लेकर बाहर आ गई।
मैं
तो क्या आपको लगता है कि ये जानबूझकर किया गया है?
मैं वही कह रही हूँ कि इस केस में पुलिस वाले अंदर हैं और पुलिस वाले आपस में तो दोस्त होते हैं। अब वहाँ से कौन इनको डायरेक्शन दे रहा है, कितना करना है कितना नहीं करना है। अब जब एक लड़की आई है और उसने कहा है कि सी सी टी वी चेक करो, मेरी बहन गायब है, और उनतालीस कमरे बता रहे हैं इस होटल में और कमरे चेक नहीं करे गए हैं। और अगर चेक करती पुलिस तो मुझे नहीं लगता कि पुलिस को मालूम नहीं है, पुलिस सब जानती है, पुलिस बहुत ऊंची चीज़ है। और ये मुझे लगता है जानबूझ के किया गया है। एक सौ ग्यारह में बॉडी पड़ी थी, बॉडी तुरंत बरामद हो जाती और वहीं के वहीं अरेस्ट हो जाता रंगे, रंगे हाथ। दस चवालीस का कैमरे के पास सबके, जिस सबको आपको मालूम होगा कि सी सी टी वी की जो फुटेज है, जो बॉडी को घसीट कर लेके जा रहे हैं, वो दस चवालीस की है रात की, दो बजे, दो तारीख की। और पुलिस ने जब छापेमारी करी है तो उस टाइम नौ बजे थे शायद, I don't know, I don't know the name, sorry time. तो एक सौ चौदह रूम नंबर, क्योंकि कहते हैं अभिजीत के नाम हमेशा अलॉट रहता था, उस दिन उसने एक सौ ग्यारह में चेक इन किया है। तो ये स्टोरी मुझे बहुत मनगढ़ंत लग रही है और यही मुंबई में हुआ था। मतलब डेथ वैसी ही हुई है जैसे संदीप की हुई थी, what goes around comes around.
आपको क्या लगता है इस पूरे मामले में बिंदर गुर्जर जो कि गैंगस्टर है, आपके भाई संदीप का एक तरह से वो दुश्मन था, राइवलरी थी इन दोनों के बीच में, उसकी क्या भूमिका है?
Rivalry.
क्योंकि उसका नाम भी आ रहा है कि वो दिव्या पाहुजा को भी जानता था और अभिजीत को भी जानता था।
देखिए, आपको मालूम ही होगा कि इन्होंने पहले भी एक ऐसा मर्डर कराया था, अशोक नाम था, अपने ड्राइवर को इन्होंने मारा था और उसमें संदीप को लपेटने की कोशिश की थी, तो वो भी ऐसे ही औंधे मुंह गिरा था। और ये जो दिव्या पाहुजा का मर्डर है ये भी ऐसे औंधे मुंह गिरेगा, क्योंकि कानून की दृष्टि से कोई इन्वॉल्वमेंट मिलेगी ही नहीं। दो ही लोगों पर मुझे शक है, बिंदर और पुलिस, क्योंकि सब के सब अंदर जेल में बंद हैं इकट्ठे, और पुलिस और चोर तो भाई भाई होती है। अब वहाँ मिलकर ये क्या साजिश कर रहे हैं, ये पुलिस का नेग्लिजेंस क्यों है, ये मुझे बहुत बड़ी बू आ रही है।
दिव्या पाहुजा मर्डर केस में गैंगस्टर बिंदर गुर्जर का नाम सामने आ रहा है। दो हज़ार सोलह में गैंगस्टर बिंदर गुर्जर पर पुलिस के साथ मिलकर संदीप गाडोली की हत्या की साजिश रचने के आरोप लगे थे और अब करीब सात साल बाद संदीप गाडोली की गर्लफ्रेंड दिव्या की हत्या की साजिश रचने के आरोप लगे हैं। कौन है गैंगस्टर बिंदर गुर्जर जिसका नाम दिव्या पाहुजा मर्डर केस में लिया जा रहा है और कैसे गैंगस्टर संदीप गाडोली और दिव्या पाहुजा मर्डर केस में अहम कड़ी माना जा रहा है, ये रिपोर्ट देखिए। गैंगस्टर संदीप गाडोली की गर्लफ्रेंड दिव्या की हत्या में संदीप के कट्टर दुश्मन गैंगस्टर बिंदर गुर्जर का हाथ होने के आरोप लगे हैं। इन आरोपों को समझने से पहले ये जानना जरूरी है कि बिंदर और दिव्या का क्या रिश्ता था, कैसे और कब से ये दोनों एक दूसरे को जानते थे। इसके लिए कुछ साल पीछे जाना होगा।
दिव्या पाहुजा तब केवल अठारह साल की थी जब उसकी दोस्ती गैंगस्टर संदीप उर्फ अमित से हुई। संदीप असल में गाड़ोली गांव का रहने वाला था, इसलिए अपराध की दुनिया में उसकी पहचान संदीप गाड़ोली के तौर पर हुई थी। दिव्या और संदीप की दोस्ती काफी बढ़ गई थी। अब दिव्या संदीप की गर्लफ्रेंड बन चुकी थी, लेकिन एक दिन दिव्या की आंखों के सामने ही उसके गैंगस्टर बॉयफ्रेंड का एनकाउंटर कर दिया गया। हरियाणा पुलिस ने मुंबई में संदीप का एनकाउंटर किया था, लेकिन मुंबई पुलिस ने इसे कत्ल करार दिया था। संदीप गाडोली और बिंदर गुर्जर एक दूसरे के जानी दुश्मन थे। आज से दस साल पहले की बात है। उन दिनों हरियाणा में और खासकर गुरुग्राम में गैंगस्टर संदीप गाडोली का सिक्का चलता था। रंगदारी, वसूली, सट्टेबाजी, लूट से लेकर नाजायज कब्जे, शायद ही कोई ऐसा काम था जो संदीप न करता था। लेकिन अपराध के इस खेल में संदीप अकेला नहीं था, बल्कि उसके होते हुए एक और गैंगस्टर बिंदर गुर्जर भी गुरुग्राम में पैर जमाने की कोशिश कर रहा था और दोनों अक्सर एक दूसरे से टकराया करते थे। इसी तकरार में एक दिन गाडोली के लड़कों ने बिंदर गुर्जर के एक खासम खास अशोक गुर्जर की हत्या कर दी। बस फिर क्या था, बिंदर अब गाडोली के खून का प्यासा बन गया। वो किसी भी कीमत पर उसे अपने रास्ते से हटाना चाहता था, लेकिन वह ये भी जानता था कि संदीप से अकेले भिड़ना मुश्किल है और ऐसे में उसने पुलिस के साथ हाथ मिलाने का फैसला किया। बिंदर ने अपने सूत्रों के माध्यम से गुरुग्राम क्राइम ब्रांच के कुछ पुलिस वालों से बातचीत शुरू की और उन्हें गाडोली के बारे में पिन पॉइंट जानकारी देने लगा। पुलिस को और क्या चाहिए था, वो खुद ही संदीप की तलाश कर रही थी। यहीं से कहानी में दिव्या पाहुजा की एंट्री हुई। अठारह साल की दिव्या उन दिनों गुरुग्राम के रहने वाले मनीष खुराना को डेट कर रही थी। मनीष गाडोली का ही गुर्गा था। अभी दिव्या और मनीष का रिश्ता किसी मुकाम तक पहुंचा नहीं था। उससे पहले ही मनीष की बर्थडे पार्टी में गैंगस्टर संदीप गाडोली की नजर खूबसूरत दिव्या पाहुजा पर पड़ी। मुंबई पुलिस के मुताबिक गाडोली के दुश्मन बिंदर गुर्जर ने अब एक ऐसा जाल फैला दिया कि उसमें संदीप गाडोली बुरी तरह से फंस गया। आप सबसे पहले इस जाल को जान लीजिए, फिर आगे की कहानी बताते हैं। गैंगस्टर बिंदर गुर्जर का एक खास आदमी है मनोज गुर्जर। मनोज पर कई आपराधिक मामले दर्ज हैं, लेकिन ये मनोज गुर्जर दिव्या पाहुजा की मां सोनिया आहूजा को भी जानता था। गुरुग्राम क्राइम ब्रांच के कुछ पुलिस वालों से भी उसका नाता था। तो कुल मिलाकर बात यह हुई कि घुमा फिराकर दो दुश्मनों बिंदर गुर्जर और संदीप गाडोली के बीच की सबसे अहम कड़ी बन गया। उन दिनों गुरुग्राम में अपराध की घटनाओं को अंजाम देने के बाद संदीप गाडोली अक्सर पुणे और मुंबई को अपना ठिकाना बनाता था। वो कुछ दिनों तक वहां रुकता और गुरुग्राम में जब सब कुछ शांत हो जाता तो फिर से वापस आ जाता था।
पांच फरवरी दो हज़ार सोलह हरियाणा पुलिस को जानकारी मिली कि गैंगस्टर संदीप गाडोली फिर गुरुग्राम से निकला है और इस बार उसकी गर्लफ्रेंड दिव्या भी उसके साथ ही है। पुलिस गाडोली का पीछा करने लगी। पुलिस को पता चला कि गाडोली राजस्थान की भिवाड़ी जा रहा है। अब पुलिस की एक टीम भिवाड़ी पहुंचती है, लेकिन जब तक टीम भिवाड़ी पहुंचती गाडोली भिवाड़ी से निकल लिया था। अब पुलिस को पता चलता है कि गाडोली जयपुर की तरफ गया है। पुलिस अब जयपुर की तरफ भागती है, लेकिन तब तक गाडोली जयपुर से आगे अजमेर के लिए निकल चुका था। मुंबई छह फरवरी दो हज़ार सोलह। आखिरकार अगले दिन यानी छह फरवरी को पुलिस को सूचना मिलती है कि गाडोली राजस्थान से होता हुआ मुंबई पहुंच चुका है। हरियाणा पुलिस को यह भी पता चलता है कि वो मुंबई के किस होटल में है, कौन से कमरे में ठहरा है, यानी होटल एयरपोर्ट मेट्रो का कमरा नंबर एक सौ सात। हर छोटी बड़ी जानकारी गाडोली की गर्लफ्रेंड दिव्या अपनी मां के जरिए शेयर कर रही थी, जो बिंदर के साथ इस साजिश का हिस्सा थी। मां सोनिया पाहुजा ये सारी बातें बिंदर गुर्जर के खास आदमी मनोज गुर्जर को बता रही थी और मनोज यही बातें आगे हरियाणा यानी गुरुग्राम पुलिस को दे रहा था। कुछ इस तरह से गुरुग्राम पुलिस को गाडोली की हर मूवमेंट, हर चाल की पल पल की खबर मिल रही थी। गुरुग्राम पुलिस ने मुंबई के होटल में संदीप का एनकाउंटर कर दिया। मुंबई पुलिस ने संदीप गाडोली के एनकाउंटर के उस मामले को लेकर अपनी चार्जशीट में यही लिखा था कि कत्ल के इस मामले में हरियाणा पुलिस की टीम के साथ साथ दिव्या पाहुजा और उसकी मां सोनिया पाहुजा भी शामिल थी, जिन्हें गैंगस्टर बिंदर गुर्जर के आदमी मनोज गुर्जर ने न सिर्फ इस साजिश में शामिल कर लिया था, बल्कि ये काम करा देने पर उन्हें घर दिलाने का भी वादा किया था। ये मामला अब भी मुंबई की अदालत में चल रहा है, लेकिन इसी बीच आठ महीने पहले दिव्या पाहुजा को मुंबई हाई कोर्ट से जमानत मिल गई। लेकिन इससे पहले वो जिंदगी में आगे बढ़ पाती, कुछ नया कर पाती, नई शुरुआत कर पाती, नए साल पर दो जनवरी के दिन गुरुग्राम में उसका कत्ल कर दिया गया। संदीप गाडोली की बहन ने आरोप लगाया कि दिव्या को मरवाने की साजिश बिंदर गुर्जर ने रची ताकि बिंदर और पुलिस वाले गाडोली एनकाउंटर में बच सके। मॉडल दिव्या पाहुजा पच्चीस जुलाई दो हज़ार तेईस को जमानत पर जेल से रिहा हुई थी। वो जेल में बंद गैंगस्टर बिंदर गुर्जर के कहने पर होटल मालिक अभिजीत सिंह से मिली थी। दोनों का रिश्ता ज्यादा लंबा नहीं था। फिर दो जनवरी को अभिजीत ने उसे मौत के घाट उतार दिया। Bureau report, news eighteen. Model Divya Pahuja की मर्डर मिस्ट्री में गैंगस्टर कनेक्शन इसे पेचीदा बनाता है, तो गुरुग्राम पुलिस की जांच में लापरवाही से खाकी पर सवाल उठ रहे हैं। पुलिस जब पहली बार जांच के लिए होटल गई तो दिव्या की लाश वहीं थी, लेकिन पुलिस एक कमरा तलाश कर लौट आई। इस पर परिजन सवाल उठा रहे हैं। इसके अलावा कई और सवालों के जवाब मिलना बाकी है। हमारी इस स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।